फ्रेंड्स नमस्कार, welcome to RK Didactics. आप सभी जानते हैं कि मतदान केंद्र में मतदान संचालन करना एक जिम्मेदारी वाला और थोड़ा सा कठिन काम है, लेकिन आपको इस बात पर गर्व होना चाहिए कि आप दुनिया की सबसे बड़ी लोकतांत्रिक प्रक्रिया का हिस्सा बनने जा रहे हैं। आपका ईमानदार कर्तव्य और जिम्मेदारी हमारे देश के लोकतंत्र की सफलता की रीढ़ है। अपने मतदान केंद्र पर स्वतंत्र और निष्पक्ष मतदान सुनिश्चित करना आपका प्राथमिक कर्तव्य और जिम्मेदारी है। क्योंकि चुनाव संचालन करने की प्रक्रिया कुछ हद तक जटिल है, इसलिए इस वीडियो के माध्यम से मैं कुछ जानकारी देने का प्रयास करूंगा जो कि सभी पोलिंग पार्टी के सदस्य, वो Presiding Officer हो या पुलिंग ऑफिसर हो, उनके कर्तव्य के सुचारू संपादन के लिए सहायक होगी। लेकिन मैं उससे पहले आपको स्पष्ट करना चाहता हूं कि मैं केवल चुनाव आयोग द्वारा Presiding Officer के लिए जारी हैंडबुक के आधार पर जानकारी दे रहा हूं। फ्रेंड्स, आप जानते हैं एक पोलिंग पार्टी में एक Presiding Officer और 3 से 4 पोलिंग ऑफिसर होते हैं। अतः मतदान कार्य एक सामूहिक कार्य है। इसमें सभी सदस्य, वो Presiding Officer हो या पोलिंग ऑफिसर हो, उन सबका सक्रिय सहयोग की आवश्यकता है। पोलिंग पार्टी एक वाहन की तरफ है जिसमें 4 पहिए, इंजन, ब्रेक, एक्सीलेटर आदि वेरियस पार्ट्स है। वो वाहन तभी चलेगा जब सभी हिस्से काम के लिए तैयार होंगे। अगर कोई भी एक हिस्सा साथ नहीं देगा तो गाड़ी नहीं चलेगी। इसीलिए मतदान संचालन करवाना सभी तभी सफल होगा जब पार्टी के सभी सदस्यों के बीच पूर्ण समन्वय और सहयोग रहेगा। अतः पोलिंग पार्टी के लिए सफल एवं त्रुटिहीन मतदान निष्पादित करने के मूल मंत्र है सभी का सहयोग, सभी का सक्रिय भागीदारी और सभी का बीच उत्तम समन्वय। आइए जानते हैं कि मतदान का विभिन्न उपकरण कौन कौन से हैं। मतदान उपकरण का दो प्रमुख भाग है, EVM and VVPAT. EVM का मतलब है electronic voting machine and VVPAT का मतलब है voter verifiable paper audit trail.
ईवीएम उसमें प्रमुख उपकरण है। इसमें दो यूनिट्स होते हैं, कंट्रोल यूनिट और बैलेट यूनिट। बैलेट यूनिट में मतदाता नीले बटन में से किसी एक को दबाकर अपना वोट दर्ज कर सकते हैं और वीवीपैट ईवीएम से जुड़ा एक स्वतंत्र प्रिंटर सिस्टम है जो मतदाताओं को यह सत्यापित करने के लिए अनुमति देता है कि वोट उनके इच्छित उद्देश्य के अनुसार डाला गया है। मतलब वोटर जिस कैंडिडेट के नाम पर उनका बटन दबाया है, वोट ठीक इस कैंडिडेट का नाम पर दर्ज हुआ है। कंट्रोल यूनिट डाले गए वोट्स को रिकॉर्ड करती है और कंट्रोल यूनिट के सबसे ऊपरी हिस्से में डिस्प्ले सेक्शन है। इसमें मशीन में जो डाटा दर्ज होता है, जैसे कि तारीख, समय, उम्मीदवारों की संख्या, डाले गए वोट की कुल संख्या, इस सब प्रदर्शित करने का प्रावधान है। डिस्प्ले सेक्शन के नीचे बैटरी ठीक करने के लिए एक कंपार्टमेंट है और कैंडिडेट्स की संख्या के अनुसार मशीन को सेट करने के लिए एक कैंडिडेट सेक्शन भी है। कैंडिडेट सेक्शन के ठीक नीचे मतदान बंद करने के लिए बाईं ओर क्लोज बटन है और उसके साथ रिजल्ट सेक्शन भी है। आइए अभी हम चर्चा करेंगे मतदान के सुचारू एवं त्रुटिहीन संचालन के लिए डिस्पैच सेंटर पर सामग्री एकत्र करते समय, मतदान शुरू होने से पहले, मतदान के दौरान और मतदान बंद होने के बाद किन किन बातों को ध्यान में रखा जाना चाहिए। डिस्पैच सेंटर पर पहुंचने के बाद सभी मतदान दल के सदस्यों को एक जगह इकट्ठा होना होगा और EVM, electoral rolls, ASD list, tendered ballot paper, Braille ballot sheet, register of green paper seals, pink paper seals, black envelope, all required forms, formats, registers of voters in Form 17A, statutory booklets, non-statutory booklets, candidates information booklet, envelope sets, statutory covers, seals, tags, marks, stationery item like signboards, sellotape, pencil, blade, candle, carbon paper, matchbox आदि जो जो Presiding officer handbook के एनेक्सर 3 में उल्लिखित है उस सब को कलेक्ट करना होगा। लेकिन इसमें सबसे महत्वपूर्ण है आइटम्स जैसे कि tendered ballot paper, Braille ballot sheet, register of green paper seals, pink paper seals, black envelope, cellotape, उन वस्तुओं पर विशेष महत्व देने का जरूरत है। यदि अधिकारी पहले से आवेदन कर चुके हैं तो वो अपना पोस्टल बैलेट डाल सकते हैं डिस्पैच सेंटर पर। आइए अभी चर्चा करेंगे मतदान से पहले मतदान पार्टी को किस किस चीज़ों पर ध्यान रखना चाहिए। मतदान से पहले मतदान केंद्र को ठीक से स्थापित करने का जरूरत है। फिर उचित प्रक्रिया का पालन करते हुए ईवीएम और वीवीपैट से mock poll करना होगा। कृपया ध्यान रखें कि कम से कम 50 mock poll करने होंगे और नोटा सहित सभी उम्मीदवारों को वोट देना होगा। mock poll में मिलान परिणाम वीवीपैट mock poll पर्चियों के साथ कंट्रोल यूनिट पर दिखाया जाना चाहिए। रिजल्ट दिखाने के बाद mock poll result control unit से साफ जाना चाहिए और वीवीपैट ड्रॉप बॉक्स से mock poll पर्चिया को हटा देना चाहिए। वीवीपैट mock poll पर पेपर पर्चिया को पीछे मोहर लगाना चाहिए और उसको काले लिफाफा में सील करना चाहिए। mock poll कैसे किया जाएगा उसके लिए एक अलग वीडियो तैयार किया गया है, कृपया उसे जरूर देखें। अभी हम चर्चा करेंगे मतदान का समय किन किन इम्पोर्टेंट चीज पर ध्यान रखना चाहिए। हम पूरा डिटेल्स नहीं बताएंगे, लेकिन किन किन इम्पोर्टेंट चीज जिसके पर ध्यान रखना चाहिए उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। सर्वप्रथम Presiding Officer उम्मीदवारों और उनके पोलिंग एजेंट्स को वोटों की गोपनीयता के बारे में जानकारी देंगे। यह जानकारी भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जारी Presiding Officer हैंडबुक के पेज 43 पर उपलब्ध है। Presiding Officer घोषणा को जोर से पढ़ेंगे और घोषणा पर हस्ताक्षर करेंगे और उस पर जिन एजेंट या उम्मीदवार इच्छुक हो उनका हस्ताक्षर प्राप्त करेंगे। यदि कोई मतदान एजेंट अपने हस्ताक्षर करने से इनकार करता है तो Presiding Officer ऐसे मतदान एजेंट का नाम को रिकॉर्ड करके रखेंगे। Presiding Officer voting machine के प्रदर्शन, मतदाता सूची और मतदाता रजिस्टर की मार्क कॉपी के बारे में एक प्रेस्क्राइब फॉर्म से घोषणा करेंगे और उम्मीदवारों या उनके मतदान एजेंट का हस्ताक्षर भी प्राप्त करेंगे।
Presiding officer form 17A में रिक्वायर्ड एंट्रीज सुनिश्चित करेंगे और ईवीएम और वीवीपैट मशीन को प्रॉपर फंक्शन भी सुनिश्चित करेंगे। जब फर्स्ट वोटर फॉर्म 17A जो कि वोटर्स रजिस्टर है उस पर हस्ताक्षर करेंगे, उससे पहले Presiding Officer और pooling officer 1 voter register को जांच करेंगे और फॉर्म 17A में इंक में या शाही में एक प्रमाण दर्ज करेंगे कि कंट्रोल यूनिट में टोटल की जांच की गई है और जीरो पाया गया है। सो पहले जब वोट देंगे वोटर्स, उससे पहले वो सर्टिफाई करेंगे कि कंट्रोल यूनिट में टोटल की जांच की गई है और उसमें पहले से कुछ नहीं है, मतलब रिजल्ट जीरो पाया गया है। Presiding Officer के डायरी में सभी घटना का रिकॉर्ड करेंगे। वो डायरी Presiding Officer handbook के पेज 111 एनेक्सर 7 में उपलब्ध है। सो वो कुछ कुछ मेन चीज जिस पर ड्यूरिंग पोल ध्यान रखना चाहिए। जब मतदान बंद होने वाला है इस टाइम पे कौन कौन सा चीज पर ध्यान रखना चाहिए। मतदान के लिए निर्धारित समय के अनुसार जब मतदान बंद होने वाला होगा तो मतदान के लिए प्रतीक्षा करें सभी मतदाताओं को नंबर पर्ची दी जाएगी। कतार में अंतिम व्यक्ति को सीरियल नंबर 1 दिया जाएगा और तदनुसार कतार में पहले व्यक्ति को अंतिम नंबर दिया जाएगा। तो जो वोटर्स लाइन का लास्ट में है उनको दिया जाएगा सीरियल नंबर 1, वो जो वोटर लाइन का फर्स्ट में है उसको दिया जाएगा लास्ट नंबर। भले ही मतदान का समय समाप्त हो गया हो, लेकिन जिन मतदाताओं का नंबर पर्ची दी गई है उनके मतदान पूरा होने तक मतदान जारी रहेगा। सभी मतदान पूरा होने के बाद पहले वीवीपैट में लगे पावर पैक को हटा दिया जाएगा। ईवीएम और वीवीपैट को ठीक से सील किया जाएगा। ईवीएम और वीवीपैट को कैसे सील किया जाएगा उसके लिए एक अलग सा वीडियो है, कृपया उनको जरूर देखें। उसके बाद सभी स्टैट्यूटरी और नॉन स्टैट्यूटरी कागजात को सील किया जाना चाहिए। फिर फॉर्म 17C के पार्ट 1 में सभी पोलिंग एजेंट को हस्ताक्षर करना होगा और सभी एजेंट्स को हस्ताक्षरित फॉर्म 17A की प्रमाणित कॉपी दी जाएगी। सभी मशीन्स, दस्तावेजों और स्टेशनरीज को ठीक से व्यवस्थित करने के बाद पार्टी रिसीविंग सेंटर पर चुनाव सामग्री जमा करने के लिए जाएंगे। वो सब क्या क्या चीज है, स्टेशनरी पैक कैसे किया जाएगा उसके लिए भी एक सेपरेट वीडियो किया गया है, कृपया इस वीडियो को जरूर देखें।
आइए अभी हम चर्चा करेंगे मतदान पार्टी से क्या कॉमन गलतियां हो जाता है उनका अनजाने में। पहला गलतियां है कि mock poll के बाद Presiding Officer कंट्रोल यूनिट को सीआरसी नहीं करते हैं। सीआरसी मतलब क्लोज रिजल्ट क्लियर। सीआरसी का जरूरत इसलिए है कि कंट्रोल यूनिट से सभी डाटा को साफ करना mock poll के बाद सीआरसी का मेन मतलब है। आमतौर पर जल्दबाजी में ऐसा नहीं किया जाता है। फिर दूसरा गलतियां क्या होता है, mock poll के बाद mock poll स्लिप्स को वीवीपैट बॉक्स से निकालना होगा और सील लगाकर एक काले लिफाफे में रखना होगा। यह करना भी भूल जाते हैं। तीसरा गलतियां क्या होता है, मतदान समाप्त होने के बाद और कंट्रोल यूनिट को उसके कैरी केस में सील करने से पहले कंट्रोल यूनिट का जो क्लोज बटन है उसको दबाना जरूरी है, लेकिन जल्दबाजी में वो क्लोज बटन भी दबाना भूल जाते हैं, लेकिन वो बहुत गंभीर गलती है, उसको कृपया अवॉइड करें। और क्या गलती हो सकता है, फॉर्म 70C तो जमा नहीं किया जाता है या अधूरे डाटा के साथ जमा किया जाता है। सिमिलरली वोट के दौरान और बाद में जो वोटर टर्नआउट रिपोर्ट दिया जाता है उसमें प्रॉपर डाटा जैसे कि मेल कितना है, फीमेल कितना है, वो ठीक तरह से नहीं दिया जाता है। और क्या गलती हो सकता है, मतदान समाप्ति के बाद ईवीएम और वीवीपैट को उसके कैरी केस में रखा जाना चाहिए और एड्रेस टैग के साथ सील किया जाना चाहिए। नॉर्मली वीवीपैट कैरी केस, वीवीपैट और ईवीएम के पास नॉर्मली एड्रेस टैग सील करना भूल जाते हैं। इन सभी बातों को ध्यान में रखना चाहिए और सावधान रहने की जरूरत है, इन गलतियों से बचना चाहिए। आशा करता हूँ आपको इस वीडियो से दी गई जानकारी से लाभ हुआ होगा। यदि हाँ तो कृपया वीडियो को इलेक्शन ड्यूटी में लगे अपने कॉलीग्स के साथ शेयर करें और इस वीडियो को लाइक जरूर करें। चुनाव से संबंधित अन्य जानकारीपूर्ण वीडियो पाने के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।